हेलो दोस्तों, आप सभी का मेरे चैनल Bhagwati creations में बहुत बहुत स्वागत है। आज अपने इस वीडियो में हम शादी में जो यूज़ किया जाता है गोला, उसकी हम डेकोरेशन करेंगे। ये हम शगुन के लिए यूज़ किया करते हैं। इसको डेकोरेट करने के लिए मैंने यहाँ पे नेट का पीस लिया है, जो कि मैंने स्क्वायर में लिया है। इसकी मैंने डबल लेयर ली है। आप चाहें तो इसकी थ्री फोर लेयर भी ले सकते हैं, पर मैंने यहाँ पे इसकी दो लेयर ली है। अब इस गोले को हम इसमें सेंटर में रख देंगे और ऊपर की तरफ से इस नेट को समेट लेंगे। ऊपर की तरफ से अच्छे से समेटने के बाद हम यहाँ पे बिल्कुल जो ऊपर की तरफ आ रहा है यहाँ पे इसको अच्छे से लॉक कर लेंगे। इसके लिए मैं यहाँ पे ये सूती धागा यूज़ कर रही हूँ, उसको अच्छे से बांधेंगे। ये देखिएगा, इस धागे को आप कम से कम 20 से 30 बार यहाँ पे गोल घुमाइएगा। अगर आप इसको थोड़ा ही घुमाएंगे तो ये जो धागा है ये टूट भी सकता है और ये जो डेकोरेशन है ये आपकी ख़राब भी हो सकती है, इसलिए इसको अच्छे से बांधिएगा। इस तरीके से बांध दीजिएगा आप अच्छे से। ये देखिएगा, ऊपर की तरफ काफ़ी सारी नेट हो रही है, इसको हम ट्रिम कर लेंगे। मैं इसको कैंची की हेल्प से काट लेती हूँ, जितनी मुझे चाहिए उतनी रख कर जो एक्स्ट्रा है, जो ऊंची नीचे आ रही है, इसको मैं ट्रिम कर लेती हूँ। ये देखिएगा, मैंने ऊपर की तरफ से ये नेट काट ली है और यहाँ पे देखिएगा फूल सा बना हुआ आ गया है। अब हम इस गोले को डेकोरेट करेंगे। इसकी डेकोरेशन के लिए मैंने यहाँ पे कुछ सामान लिया है। देखिएगा, इस तरीके के फ्लावर है, ये मैंने बंधेज का फ्लावर यूज़ किया है। इस तरीके का फ्लावर मैंने एक वीडियो में बनाना बताया, उस वीडियो का मैं लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। और ये साथ ही मैंने ये लटकन यूज़ करी है, यहाँ पे मैंने सिक्स लेयर लटकन यूज़ करी है। साथ ही मैंने ये रेडीमेड पैच यूज़ किया है जो कि कैरी डिज़ाइन का है। और उसके साथ मैंने यहाँ पे ये मोर पंख यूज़ किया है जो कि आपको मार्केट में बहुत ईजिली मिल जाएगा। इस तरीके से मैंने यहाँ पे एक गोला तैयार कर लिया। जिस तरीके से एक गोला तैयार किया, इस तरीके से मैंने और भी पीसेस यहाँ पे तैयार कर लिए हैं। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लग रही तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइएगा कि वीडियो कैसी लगी। और चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। धन्यवाद।